नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ पल्लवी सिंह। उत्तर प्रदेश बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। गृह मंत्री अमित शाह ने दरअसल मंगलवार को उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में माफिया और बाहुबली के बहाने समाजवादी पार्टी पर जमकर हमला बोला। यूपी में अब पाँचवें चरण के लिए चुनाव प्रचार शुरू हो गया है। ऐसे में प्रयागराज में अमित शाह ने कहा कि अगर अतीक अहमद, मुख्तार अंसारी और आजम खान को जेल में रखना है तो फिर से कमल खिलाना होगा। अतीक अहमद का सपा और बसपा में जलवा था। कोरोना वैक्सीन को लेकर भी अमित शाह ने यहां पर तंज कस दिया है। अमित शाह ने अखिलेश यादव पर कटाक्ष करते हुए कहा कि सपा सुप्रीमो कहते थे कि ये मोदी का टीका है, वैक्सीन मत लगवाइए, और खुद 10 दिन बाद जाकर वैक्सीन लगवा लिया। उन्होंने कहा, नरेंद्र मोदी सरकार ने गरीबों के लिए काम किया है। बीजेपी सरकार बनी तो पांच साल किसी किसान को बिजली बिल नहीं देना होगा। अमित शाह ने आगे कांग्रेस पर भी निशाना साधा और उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने कई सालों तक देश पर राज किया है। उन्होंने जगजीवन राम और बाबा साहेब अंबेडकर का अपमान करने के अलावा कुछ नहीं किया। इतने साल हो गए, बाबा साहब अंबेडकर को भारत रत्न नहीं मिला था। जब कांग्रेस पार्टी गई तब बाबा साहब को भारत रत्न देने का काम किया गया। और उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव के लिए समाजवादी पार्टी का धुआंधार कैंपेन जारी है। आज समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव सिराथू पहुंचे, जहां उन्होंने उप मुख्यमंत्री और सिराथू से बीजेपी उम्मीदवार केशव प्रसाद मौर्य पर खूब तंज कसे। उन्होंने कहा कि सिराथू के लोग ने राय बना ली है, लखनऊ की घबराहट ठीक है, इसीलिए बीजेपी के यहाँ के नेता काम नहीं आ रहे, बाहर के नेता बुलाए जा रहे हैं। देख लेना कि आज का जनसमर्थन जो जुटा है, इसके बाद वो रंग और कपड़े बदलकर यहां से निकल जाएंगे। अखिलेश यादव ने कहा कि ये स्टूल वाले मंत्री हैं, इन्होंने आपको धोखा दिया है, आपके यहाँ चौड़ी सड़कें भी नहीं बनाई, ये कमल के मंत्री हैं, कमाल के मंत्री हैं। और उन्होंने कहा कि सड़कों पर गड्ढे हो गए हैं, तीन महीने में ही सड़क उखड़ रही है, हम सरकार बनने पर इसकी जांच करवाएंगे। साथ ही पूर्व सीएम ने कहा कि मैंने सुना था कि एक बार स्टूल वाले मंत्री भूल गए कि वो स्टूल वाले मंत्री हैं। उन्होंने मुख्यमंत्री के कमरे में अपनी तख्ती लगा ली और डीजीपी की बैठक भी कर ली। मुख्यमंत्री को जब पता चला तब उन्होंने तख्ती और कुर्सी दोनों फेंक दिए। सपा अध्यक्ष ने आगे यहां पर कहा है कि सपा गठबंधन ने सिराथू में यहां की बहू को उतारा है। पल्लवी पटेल अपने चुनाव चिन्ह पर भी चुनाव लड़ सकती थी, लेकिन हमने ही उनसे कहा कि आप साइकिल सिंबल पर लड़िए, तो फिर किसकी जिम्मेदारी है इनको जिताने की? सपा सरकार में हम यहां का विकास करेंगे।
तो वहीं कांग्रेस महासचिव और उत्तर प्रदेश प्रभारी प्रियंका गांधी बुधवार को पार्टी का गढ़ कही जाने वाली अमेठी सीट के दौरे पर रहेंगी। इस दौरान प्रियंका अमेठी के कांग्रेस प्रत्याशियों के समर्थन में चुनाव अभियान में हिस्सा लेंगी। साथ ही कांग्रेस पार्टी के अनुसार कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी 23 फरवरी यानी कि बुधवार को दोपहर 12 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक डोर टू डोर अभियान और जनसभाओं में एक माध्यम से अमेठी में कांग्रेस प्रत्याशियों के समर्थन में चुनाव अभियान में हिस्सा लेंगी। आपको बताते चलें कि दोपहर 12 बजे प्रियंका गांधी जगदीशपुर में जनसभा करेंगी और इसके बाद दोपहर डेढ़ बजे वो गौरीगंज में एक सभा करेंगी और इसी के साथ ही दोपहर के तीन बजे वो ब्लॉक कांग्रेस कार्यालय से राजीव गांधी की प्रतिमा तक डोर टू डोर अभियान में हिस्सा लेंगी। इसी के साथ ही प्रियंका गांधी शाम साढ़े चार बजे जायस और जगदीशपुर चौराहे से सलोन मोड़ तक डोर टू डोर अभियान के बाद करीब छह बजे नजीराबाद में एक जनसभा को संबोधित करेंगी। और इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक मामले में स्पष्ट कर दिया है कि बच्चा गोद लेने के लिए विवाह का प्रमाण पत्र आवश्यक शर्त नहीं है। हिंदू दत्तक और भरण पोषण अधिनियम 1956 के तहत एकल व्यक्ति भी बच्चा गोद ले सकता है और इस कानून की धारा 8 और 7 के तहत विवाह या विवाह के पंजीकरण की जरूरत नहीं होगी। दरअसल जस्टिस डॉक्टर कौशल जयेंद्र ठाकर और जस्टिस विवेक वर्मा की खंडपीठ ने रीना किन्नर और एक अन्य व्यक्ति द्वारा दायर रीट याचिका पर सुनवाई करते हुए ये टिप्पणी की है। उन्होंने कहा कि याचिकाकर्ताओं के मुताबिक रीना का जन्म 29 जनवरी उन्नीस सौ तिरासी को हुआ और जन्म के समय उसे बेटी समझा गया, लेकिन बाद में पता चला कि वो एक किन्नर है। तो वहीं दूसरा याचिकाकर्ता 32 साल का युवक है। दोनों ने 16 दिसंबर 2000 को वाराणसी के अर्दली बाजार स्थित महावीर मंदिर में विवाह कर लिया था। ऐसे में याचिकाकर्ता एक बच्चा गोद लेना चाहते थे, जिसके लिए वो हिंदू विवाह अधिनियम के तहत प्रमाण पत्र की जरूरत थी और इनके लिए उन्होंने ऑनलाइन आवेदन भी किया। उनका विवाह पंजीकृत नहीं हो सका था क्योंकि याचिकाकर्ता रीना एक किन्नर है। अदालत ने पंजीयन के तहत इस 3 दिसंबर 2021 को किए गए इस ऑनलाइन आवेदन पर एक विस्तृत आदेश पारित करने का निर्देश दिया। अदालत ने ये आदेश 9 फरवरी 2022 को पारित कर दिया है। तो वहीं रुक करेंगे अगली खबर की ओर। ये खबर बहराइच से सामने आई है। बहराइच में पयागपुर विधानसभा क्षेत्र में इंदिरापुरम में मंगलवार को बहुजन समाज पार्टी के अध्यक्ष मायावती पहुँचे और वहाँ पहुंचकर विशाल जनसभा को संबोधित किया गया। उन्होंने सरकार को इस दौरान आड़े हाथों लेते हुए कहा कि इस सरकार में ज्यादातर कार्य प्राइवेट सेक्टर के जरिए कराए जा रहे हैं, जिसमें आरक्षण की व्यवस्था कोई नहीं है और सरकारी विभागों में पूरी तरीके से आरक्षण की व्यवस्था सुनिश्चित नहीं कराई जा रही। उन्होंने आगे कहा कि मुस्लिम और अन्य अल्पसंख्यकों को उसके साथ साथ भाजपा द्वारा सौतेला व्यवहार किया जा रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि सबसे ज्यादा मुस्लिमों को इस सरकार ने शोषित किया है। कहा गया कि भाजपा की कार्यशैली जातिवादी, पूंजीवादी और आरएसएसवादी है।
ये भी कहा गया कि इसी वजह से शोषितों का सही से विकास नहीं हो पाया। इसी के साथ ही उनका उत्पीड़न किया गया। उन्होंने ये भी कहा कि गेम देश में अपराध का ग्राफ काफी बड़ा है, मीडिया में आने से रोक दिया जाता है।
मामले में, अकलियतों के मामले में एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। इसी प्रकार भाजपा सरकार की भी नीतियां व कार्यशैली अधिकांश यहाँ जातिवादी, पूंजीवादी एवं आरएसएस के संकीर्ण एजेंडे को ही लागू करने पर टिकी रही है, जिससे प्रभावित एवं शिकार हुए लोगों का इस सरकार में सही से विकास व उत्थान आदि नहीं हो सका है।
और बिजनौर थाना कोतवाली देहात पुलिस ने एक नाबालिग किशोरी की हत्या के आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। तीन दिन पहले ही घर के कमरे में किशोरी की लाश मिली थी और घर में अकेली युवती को पड़ोसी ने बुरी नीयत से दबोचा था। दरअसल पहचाने जाने और समाज के बेइज्जती के डर से आरोपी ने किशोरी के गले में पड़े दुपट्टे से गला घोटकर उसकी हत्या की वारदात को अंजाम दिया था। मृतक किशोरी के पिता ने अज्ञात आरोपी द्वारा गला दबाकर हत्या करने के मामले में धारा 302 में मुकदमा दर्ज करवाया था और हत्या के मामले को पुलिस अधीक्षक डॉक्टर धर्मवीर सिंह द्वारा गंभीरता से लेते हुए प्रभारी निरीक्षक थाना कोतवाली देहात को शीघ्र गिरफ्तारी के लिए निर्देशित किया गया। कोतवाली देहात पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर विवेचनात्मक कार्रवाई की है और इस दौरान प्रकाश में आए अभियुक्त भूपेंद्र उर्फ भूरा को रेलवे स्टेशन नगीना से शाम साढ़े पांच बजे गिरफ्तार किया गया। बताया जा रहा है कि आरोपी मृतका का दूर का रिश्तेदार था। पुलिस पूछताछ में आरोपी ने कबूल किया कि मृतका के पिता धर्मपाल उसका दूर का रिश्तेदार है, साथ ही वो पड़ोस में रहता था और 19 फरवरी को धर्मपाल को उसको बताया गया कि वो अपनी पत्नी के साथ विवाह समारोह में शामिल होने धामपुर और नहटौर जा रहे हैं और वो कल सुबह तक आएंगे। साथ ही उसको घर की देखभाल करने और अपने घर पर 17 साल की बेटी अकेले होने के कारण उसके बच्चों को घर में सोने के लिए कहा गया था। आरोपी ने बताया कि मैंने अपने दोनों बच्चों को धर्मपाल के घर सोने भेज दिया और रात में करीब 11 बजे शराब के नशे में धर्मपाल के घर पहुंचा और दरवाजा खटखटाया तो दरवाजा शिवानी ने खोला, जिसको देखकर उसकी नीयत खराब हो गई और वो बुरी नीयत से उसे पकड़ के ले गया। इस दौरान अश्लील हरकतें की गई और शिवानी इस बात का विरोध करने लगी और चिल्लाने लगी। कहा गया कि आप तो मेरे रिश्तेदार हैं, तो वहीं इस हरकत से वो शर्मिंदा हो गया और इसके साथ उसे डर था कि कहीं ये बात फैल ना जाए, इसलिए उसने डर के मारे लड़की की दुपट्टे से गला दबाकर हत्या कर दी।
कोतवाली देहात थाना अंतर्गत 19 फरवरी को एक नाबालिग बच्ची की दुपट्टे से गला घोट करके हत्या कर दी गई थी। स्थानीय पुलिस द्वारा घटना का अनावरण किया गया, जिसमें एक व्यक्ति जो उसका पड़ोसी भी है, रिश्ते में लड़की अभियुक्त की बुआ भी लगती है, सजाती है, इसने चार लोगों के साथ शराब का सेवन किया था। जब घर लौटा तो शराब के नशे में लड़की को अकेली जान करके गोली भरा। लड़की ने शोर मचाया और अपनी पहचान छिपाने के लिए कि अपने माँ बाप को बता देगी।
तो वहीं कर्नाटक के शिवमोगा में बजरंग दल कार्यकर्ता हर्षा की हत्या को लेकर अब बिजनौर में बजरंग दल के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं ने शक्ति चौराहे पर पहुंचकर हत्या के आरोपियों का पुतला फूका। साथ ही आरोपियों के खिलाफ बजरंग दल कार्यकर्ताओं ने फांसी दिए जाने की मांग की है। दरअसल बजरंग दल कार्यकर्ताओं का कहना है कि हर्षा की हत्या सिर्फ इसलिए की गई कि वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपनी प्रोफाइल में अपना नाम हर्षा हिंदू लिखता था, जिसे चिढ़कर कुछ कट्टरपंथियों ने उसकी निर्मम हत्या कर दी है। बजरंग दल कार्यकर्ताओं ने हत्या के आरोपियों के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और इस दौरान पुतला भी फूका गया है। कार्यकर्ताओं ने हर्षा के परिवार वालों को एक करोड़ रुपए का मुआवजा और एक सरकारी नौकरी दिए जाने की मांग की है।
आदित्य चौधरी, जिला संयोजक बजरंग दल बिजनौर। आज ये हम यहाँ पुतला जो फूंक रहे हैं, ये जिहादियों का पुतला फूंक रहे हैं, क्योंकि जो कर्नाटक में हमारे कार्यकर्ता हर्षा नाम के कार्यकर्ता की बजरंग दल के जो निर्मम हत्या की गई है जिहादियों द्वारा, ये कतई बर्दाश्त नहीं करा जाएगा और बजरंग दल ऐसी घटना कतई बर्दाश्त नहीं करेगा। और हम ये सरकार से और माननीय राष्ट्रपति जी से ये आग्रह करते हैं, ये अपील करते हैं कि पीड़ित परिवार को एक करोड़ की धनराशि दी जाए सहायता के रूप में और एक सरकारी नौकरी दी जाए जिससे उसका जीवन यापन हो सके। और जो हमारा कार्यकर्ता मरा है, उसकी हत्या हुई है, उसके दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए, फांसी दी जाए, अन्यथा बजरंग दल उस।
बढ़ेंगे अगली खबर की ओर। मेरठ से खबर सामने आई है, जो मेरठ नगर निगम कर्मचारी अपनी जान जोखिम में डालकर शिविर के अंदर घुसकर शिविर को खोलते हैं। आपको बता दें कि यहाँ पर इस तरफ मेरठ शहर के अंदर जगह जगह पानी भरे होने की समस्या आ रही थी, तो वहीं कई दिनों से नगर निगम कर्मचारी परेशान हो रहे थे कि सफाई होने के बावजूद भी शहर के विभिन्न इलाकों में पानी भरे होने की समस्या आखिर क्यों आ रही है। इसी को लेकर नगर निगम कर्मचारियों ने शिविरों को खोलने का काम शुरू कर दिया। इसमें काफी दिक्कतों का सामना भी उन्हें करना पड़ा। तो वहीं आपको बता दें कि उन्हें जाकर देखा कि छतरी वाले पीर के पास सीवर बिल्कुल लॉक हुआ है और ऐसे में उन्होंने देर न करते हुए एक नए सीवर बनाया और उसके बाद उन्होंने उसे पीछे के सिविल को खोलने का प्रयास किया। आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं कि किस तरीके से नगर निगम कर्मचारी अपनी जान जोखिम में डालकर शिविर में उतरता है और उसे पूरी तैयारी के साथ उतारा भी जाता है ताकि कोई दुर्घटना ना घट जाए। ऐसे में नगर निगम अधिकारी और कर्मचारी इस सीवर को खोलने में सफल हो जाते हैं। साथ ही शहर के अंदर भरे हुए पानी को इसकी निकासी हो जाती है और पानी भरे होने की समस्या आखिरकार दूर हो गई। और मेरठ के थाना रेलवे रोड क्षेत्र में समरसेबल की खराबी को लेकर दो पक्षों में खूनी संघर्ष हो गया है। आपको बता दें कि इस संघर्ष में जमकर लाठी डंडे चले और कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। सात महीने की एक गर्भवती महिला की हालत भी इस दौरान नाजुक बताई जा रही है। दरअसल आपको बताते चलें कि यह पूरा मामला मेरठ के नीमदरी चौक बड़ी मस्जिद मकबरा थाना रेलवे रोड क्षेत्र का है, जहाँ समरसेबल की कुछ खराबी को लेकर नवाब अपने घर के बाहर खड़ा था और उसी वक्त उसकी साकिब से कुछ कहा सुनी हो गई, जिसके बाद दोनों में गाली गलौज होने लगी। देखते ही देखते दोनों पक्षों में इतना विवाद बढ़ गया कि लाठी डंडों से साकिब कामिल राशिद, वहाँ अमरुद्दीन ने नवाब और उसकी बीवी सना, जो कि सात महीने गर्भवती है, और उसका भाई तौसीफ के साथ घर में घुसकर मारपिटाई की। इसमें तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। मौके पर पहुँची पुलिस ने घायलों को इलाज के लिए अस्पताल भिजवा दिया। बताए बता दें आपको कि सात महीने की गर्भवती वो महिला है और उसके साथ भी काफी मारपीट की गई है। इसी की वजह से उसकी हालत इस वक्त काफी गंभीर बनी हुई है। फिलहाल पुलिस ने मेडिकल के लिए जिला अस्पताल भेज दिया है पीड़ितों को और प्रार्थना पत्र के आधार पर पुलिस इस पूरे मामले की जाँच कर रही है। और यूपी के बदायूं में दो युवकों में मामूली बात को लेकर कहासुनी हो गई, जिसके बाद ये झगड़ा इतना गहरा गया कि एक युवक ने दूसरे शख्स पर गोली चला दी है, जिसके बाद अस्पताल ले जाते हुए उस शख्स की मौत हो गई। दोनों के बीच झगड़ा इस बात से शुरू हुआ था कि इस बार यूपी विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी की जीत होगी या फिर समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार की। ये मामला बदायूं के सदर कोतवाली शहर के सौथा चौकी के नीचे का है। यहाँ आपको बता दें कि यहाँ रहने वाले शारिक उर्फ खिल्लू देर रात करीब 11 बजे छोटे सरकार की दरगाह जाने वाली रोड पर चौराहे के पास खड़ा होकर कुछ लोगों से बातचीत कर रहा था। इसी दौरान उसी के मोहल्ले के एक साथी खालिद सिद्दीकी के इस बात पर बहस हो गई उससे कि इन चुनावों में आखिर सपा या भाजपा, इन दोनों में से किसके प्रत्याशी जीतेंगे। देखते ही देखते ये बहस गाली गलौज तक पहुँच गई। आसपास खड़े लोगों ने बचाव करने की कोशिश की और इस बीच खालिद ने तमंचा निकालकर शारिक के पेट में गोली मार दी और वहाँ से फरार हो गया है। आसपास के लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी, जिसके बाद आरोपी मौके से फरार हो गया। परिजनों की तहरीर पर फिलहाल पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है और आरोपी की तफ्तीश जारी है।
खबर यूपी के कौशाम्बी से है, जहाँ कौशाम्बी में सिराथू विधानसभा में बीजेपी और अपना दल गठबंधन प्रत्याशी केशव प्रसाद मौर्य के लिए केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल ने जनसभा की है। ये जनसभा सिराथू विधानसभा के गुलामीपुर बाजार में आयोजित की गई। अनुप्रिया पटेल का कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत भी किया। उन्होंने उपस्थित जनसमुदाय का हाथ उठाकर अभिवादन भी किया है और मंच संभालते ही वो मुख्य विपक्षी दल पर हमलावर होती दिखाई दी। इतना ही नहीं, बल्कि उन्होंने अपनी बड़ी बहन और सपा की सिराथू विधानसभा प्रत्याशी पल्लवी पटेल को भी आड़े हाथों लिया। केंद्रीय मंत्री और अपना दल की राष्ट्रीय अध्यक्ष अनुप्रिया पटेल ने सबसे पहले अपने स्वर्गीय पिता सोनेलाल पटेल के बलिदानों को याद किया। इसके बाद उन्होंने मंच को संबोधित करते हुए कहा कि प्रतापगढ़ की सीट अपना दल की जीती हुई है, लेकिन मां के खिलाफ मेरी पार्टी चुनाव नहीं लड़ेगी। अपना दल ने अपना कोई प्रत्याशी नहीं उतारा है, क्योंकि अनुप्रिया जहाँ भी हैं अपने माता पिता की बदौलत पल्लवी पटेल मेरी बड़ी बहन है, लेकिन पल्लवी एनडीए गठबंधन के खिलाफ चुनाव लड़ रही हैं और आज मैं उनके खिलाफ चुनाव प्रचार करने आई हूं। और यूपी की राजधानी लखनऊ के पीजीआई थाना क्षेत्र में एक महिला का शव मिलने के बाद सनसनी फैल गई है। पुलिस ने जब पड़ताल की तो जानकारी मिली कि शव महिला कांस्टेबल रुचि सिंह का है। इसके बाद पुलिस हरकत में आ गई और पुलिस का यह कहना है कि यह मामला प्रेम प्रसंग का है। Facebook के जरिए महिला कांस्टेबल की दोस्ती नायब तहसीलदार से हुई थी और पुलिस इस केस में कड़ियाँ जोड़ते हुए गुत्थी सुलझाने में जुटी है। जानकारी के मुताबिक महिला कांस्टेबल बीते तेरह फरवरी से ड्यूटी पर नहीं पहुँची थी, जिसके बाद महिला सिपाहियों ने जो उसके साथी सिपाही थे संपर्क करने की कोशिश करने लगे, लेकिन रुचि सिंह का फोन लगातार स्विच ऑफ आ रहा था। इसके बाद साथियों ने मुकदमा दर्ज करवाया और बता दें कि महिला कांस्टेबल का शव काली माता इलाके में एक नाले से मिला है। इस दौरान लखनऊ के पीजीआई थाने की पुलिस ने सुशांत गोल्फ थाना को ये मामले की सूचना दी और इसके बाद कांस्टेबल रुचि सिंह के साथ काम करने वाले साथी मौके पर पहुँचे तो उन्होंने शव की शनाख्त की और साथ ही साथ पुलिस ने बिजनौर में महिला कांस्टेबल के परिजनों को भी सूचित किया। इस पूरे मामले में आरोपी नायब तहसीलदार को हिरासत में लेकर पुलिस पूछताछ कर रही है। जानकारी के मुताबिक हत्या की आशंका जताई जा रही है। हालाँकि लखनऊ पुलिस का यह कहना है कि वो जल्द ही इस गुत्थी को सुलझाएगी कि आखिर महिला का शव नाले में कैसे मिला।
ये लड़की रुचि योगेंद्र कुमार की लड़की थी। इसका सिलेक्शन पुलिस में 2019 में हुआ था और ये पहले पोस्टिंग थाने में मिली, उसके बाद लखनऊ जो हेड ऑफिस है डीजीपी, उस कार्यालय में सर्विस कर रही थी और इसकी हत्या जो है जघन्य अपराध हुआ है इसकी बच्ची के साथ और पूरा गाँव जो है रोष व्याप्त है और पूरे गाँव और पूरा परिवार ये चाहता है कि जो जिसने ये जघन्य अपराध कराया उसको जो है कड़ी से कड़ी सजा और सजाए मौत मिले उसे, ताकि भविष्य में इस तरह की कोई
बेटियों के साथ
लड़कियों के साथ इस तरह।
इसी के साथ ही उत्तर प्रदेश बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Aaryaa News.